मन्द पर गिराजमान भार्टिय जनता पार्टी के सभी वरिष्टमानुभाव और गुजरात को विजयी बनाने वाले मेरे गुजरात के कोटी कोटी बंदु भगिनी जो पीछे बैठे हैं उनसे मेरी प्रार्टना है कि मेडिया को अपना काम करने दीजिए आप मुझे भली भाती जानते हैं आज उनको अपना काम करने दीजिए आप लोग बैठिये नहीं दिखता है तो सरफ आवाद सुनिये मेरी जैसे चुनाओं में राजनिटीक दल के कारकरता ठकते हैं वैसे ही चुनाओं में मेडिया के मित्रकों को भी बड़ी ठकाम रहती है बहुत भारी काम रहता है उनको भी अर इसलिए उनके प्रती भी आप लोग प्रेम और उदारता बरते हैं कि मेरी आप सबसे प्रार्फना है भायो मैंनो अब सुनना ही रोगा आप अब अब बैठ यह नहीं खड़े आप लोग आप लोग आप लोग आप लोग वाले खड़े वाजाएंगे तुछे क्या होगाप देख बैठ गया, बैठ गया, कभी यहाँ से आवाद सुरी होती है, कभी यहाँ से होती है, भाई यो बैनो, गुजरात के जो चुनाव के नतीजे आए हैं, उन चुनाव के नतीजों ने, ये सिद्ध कर दिया है, इस देश की जनता, इस देश का मतदाता, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, उसको भली भाती समस्ता है, और जब जनता को स्वतंतर रुप से निर्णे करने का आउसर आता है, तब हर किसी की सोच के उपर उठकर के, बहुत ही उचाई के साथ, और भविश को नजर में रखते हुए, मतदाता, निर्णे करता है, गुजरात के चुनाओं नतीजों ने, ये सित्व कर दिया, कि लोग तंत्र की इस लंबी प्रक्रिया के दर्म्यान, गुजरात का मतदाता, कितना मैच्योड हुआ है, सारे लोग लालच से उपर उठकरके, बाती बाती के जहर से उपर उठकरके, अगर मेरा गुजरात का भला होगा, तो कल मेरा भी भला होगा, ये छोटी चीज़ नहीं है, और जब भारतिये जनता पार्टी ने, चुनाओं में एक सादा सीधा बाक्य रखा था, एक मत गुजरात, पॉलिटिकल पंडितों के लिए भी ऐसे सरवल वाक्य का अर्थ समझ नहीं आया था, न वो स्पाइसी था, न वो किसी के खलाब था, हलका फुल का विचार रखा था, और जैसे, कमल के फूल को लोगों ने उठा लिया, उस मंत्र को भी लोगों ने उठा लिया, देश के पॉलिटिकल पंडितों को समझ ना होगा, कि गुजरात ने, असी के दसक के, जातिवादी जहर को, और उसके दुश्परणामों को, भली भाती, देखा है, अनुभव किया है, और उसके कारण, गुजरात के मतदाता, गुजरात में कभी भी वो असी के दसक का हाल, नहीं चाहते हैं, गुजरात के मतदाता, भाई एक बिड़े गाएन, अवादोन भाई, यह ना माटर सूर टाइम पर गाड़ों, अन्यों दर वक्त आओए, प्लीज कम, भाई यो बेनो, गुजरात के मतदाता, छेतरबाद से उपर उठ चुके हैं, जातिवाद के जहर से, उपर उठ करके, आने वाली पीडियों के लिए सोचना, यह हमारे मतदाताओं ने सिद्ध कर दिया है, भाई यो बेनो, जो लोग, भाती-भाती के समिकन लगाते थे, और देश में एक परंपरा बनी थी, कि सरकारों का काम आना और जाना है, एक सरकार आएगी, वो पांच साल रहेगी, फिर दूसरी आएगी, वो पांच साल रहेगी, जनता के हाथ कुछ नहीं लगता था, लेकिन अब जनता सरकारों को जवाब्दे बनाती है, बार-बार जिन्मेवारी दे करके, उसके काम का हिसाम मांगती है, और जब पोलिटिकल स्टेबिलिटी होती है, बार-बार सरकारे चुन करके आती हैं, तब शांसंज में बैदे हुए राजनिती दल की एकाउंटिबिलिटी जादा बढ़ जाती हैं, और ये ये लंबी सोच का काम वो ही मतदाता करते हैं, जो काफी महच चड़ हुए होते हैं, मैं गुजरात के मतदाताओं को, इस बात के लिए लाख लाख कोटी कोटी अविनंधन करता हूं, मैं गुजरात के मतदाताओं को वंधनि करता हूं, ट्रून ने हर लुभावनी मापों को ठुकरा दिया, साल देर साल से चल रहे लगातार जूट को मानने से इंकार कर दिया इलेक्षिन मैनिफेस्टों को ब्राइट में कन्वर्ट करने के बावजूद भी लोग उससे मोहित नहीं हुई और इसलिए सारे देश के political पंडित आज गुजरात की चर्चा कर रहे है तो दरेंदर मोधी की जितनी चर्चा करनी है करें सालों से करते हैं आए आगे भी करते रहें लेकिन अगर आज चर्चा करनी है और आज का कोई हीरो है तो मेरे 6 करोर गुजराती है अगर चर्चा कर रही है तो उनकी किजिए यस देना है तो उनको दीजिए और कुछ सीखना सिखाना है तो मेरे गुजराद के मद्दाताओं से सीखिए भाई और बैनो इस चुनाव में इस देश के सामने हमने एक मिसाल काइन की है और वो मिसाल ये है हमारे देश पर एक मान्यता थी कि गुड़ इकानमिक्स इस बैड़ पॉलिटिक्स सुसाजन डेवलप्पेंट आर्थिक विकास इस चीजे हमारे देश की राजनीती को सूट नहीं करती है भाईयो बेहनों मुझे आज गर्व हो रहा है कि मेरे गुजरात के मद्दाताओं ने ये सिद्ध कर दिया कि देश की जन्ता गुड गवर्नर्स और रेवलप्पेंट ये अगर जमीन पर दिखाई दे तो जन्ता बाकी सब बातों से उपर उड़ करके उचीत फैसला करती है और गुजराती जन्ता ने वो फैसला किया है जिए झाल आओ आखे लुजराओं प्रॉब याद भी ओश्ड वी कर दो स्टोकू ये इज जन्य एपर आफ आप आप्लोग आओ